अलवन नगर परिशद 2022 का भजट नगर परिशद सभागार में 149 करोड रुपय का पारित कर दिया गया इस दोरां शेहर के 65 वाड पार्शदों में से 32 पार्शद ही मुझूद रहे भाजबा पार्शदों ने सभापती वे बोर्ड पर विकास कारेों के मामलों में पक्षपात के आरोप लगाए है साथी पिछले दिनों सरकार द्वारा निलंबित उपसभापती मामले में हाई कोड से मिले इस्थघन के बावजूद आज तक उन्हें उपसभापती का पद बार गरहन नहीं करने दिया गया यह लोक तंतर की हत्या है आज नगर प्रशद बोर्ड की मीटिंग आज़ित की गई थी जिसमें वर्ष 2022 से इसके लिए 149 करोड रुपय का बजट पास किया गया इस दोरान सभापती मुकेश सारवान करे वहा कायूप नवीन मीना उपसभापती, देवेंदर कोर सेइत, नरेंदर मीना वे 32 अन्य पार्शद मुझूद रहे इस मुकेश पर सभापती ने कहा शहर के सभी 65 वारों में बराबर के विकास कराए जाने की बात कही कि पहले इस बाल में कि इस बार विकास तरीके से पुर्ण ने वीकास क्यों करने काम करना ना तो आज बार्विक बस्तों पर हमने विकास किया है ऐसा कुछ नहीं को आप नजदीक से जानाते हैं तो सफाई सबसे बड़ी चोन होती है अगर सफाई हो जाए तो सफल हो जाए आपका प्रोग्राम में मीडियम कमादम से बताना चाहता हूं कि आज से दो-तिन साल से मेरे भा बजट मिटिंग में भाजापा के बार्षद नजार अद रहे भाजापा पार्षदों ने पार्टी कारेले पर परतिपक्ष नेता सतीश यादों ने नगर परिशद के कॉंग्रेस के बोड़ पर पक्ष पातपूर्ण विकास कारे कराने के आरोप लगाए काम किया अन्यता उपस्वापती का सिर्फ पद इसी काम में आता है कि सवापती का किसी करान से पद रिक्त हो जाए तो उस पद पर उपस्वापती विराजमान होते हैं कि कानूने नियम है लेकिन कॉंग्रेस ने अटधर में दिखाते हुए 22 दिन तक इस पद पर कोई भी तरीके से निलम्मित किया उसका अमारे विरोध था क्यूंकि सभापती के पत्पर आज भारजिंता पाट्डी का हमारे गंसयाम गूजर यहां वराजमान होता इस बात को लिए विरोध था और जिस प्रकार से सहर में विकास कारियों बहेदबाव बरता गया और पूरे सहर म एक मावल ऐसा बना कि क्या वास्ता में विपक्स का कोई काम नहीं लगेगा विपक्स का काम नाम मात्र कर लगेगा कि बहुत बड़ा भेदवाव को लेकर के भी सभी पार्षटों में इस बात को नाराज की थी और इसलिए हमने उस मिटिंग की बायकाट किया कि जिस प्रकार स जो समस्याइद उन पर कोई चर्चा करने का उनका मनी नहीं था इस बात का हमको पता लग गया था इसलिए सभी पार्षटों ने एक मत होकर के तेकिया कि हम इसका बायकाट करेंगे हम जिरोद कर रहे हैं इस बात का कि सरकार ने हमारे गंशाम गूजर जी के साथ बिलकुल आज तक गंशाम गूजर को उप सभापती का पद नहीं दिया जा रहा उन्होंने कहा यह सरकार द्वारा लोक तंत्र की हत्या किया जाना है इतने अच्छे उसमें इस बजट को बनाया और साथ ही आप यह देखें कि इस बजट से क्योंकि पूर में वी दो साल हम इसके बोड में होगे तो पहले इससे पहले एक सो च्छे करोड का बजट अपने आप में माइन रखता है और एक सो पचास करोड में पच्चिस करोड पूरवर्ति हमारे पास पहले काई पैसा हमारे पास बचा हुआ और साथ में है तो शहर में इस बार विकास के नए आया में स्थापीत होंगे जैसा है पर चुकि यहां भी लोग राजनिती करने से नहीं इसके चाहते हैं जैसे आब आप यह देखेंगी भाजपा के पूरी रखा क्योंकि वह वस्ता ही नहीं थी कि जो उसको वह विरोध कर पाते हैं